तुमस्कार में प्रियरेंजन और आज की इस एपिसोड में साउथ इंडियन बैंक स्टॉक को डिसकस करेंगे चुकि पूरा बजार ही आज स्ट्रॉंग रहा है जहां पूरे बजार में ही आज जो हैं फाइब टू ट्वेंटी परसेंट तक की तेजी दिखी है तो ऐसे तेज इसू के थुरू कंपनी ने फंट्रेज करें 1150 करोर का 53 करोर सेर कंपनी ने इसू करें हैं वह लिस्ट होते दिखेंगे और इस लिस्टिंग के बाद हो सकता है कि एक डाउनफॉल दिखें यह मैं हर वीडियो में आपको रिमाइड कर रहा हूं यहां देखें इस स्टॉक के हिस्टोरिकल डाटा को मंथली हिस्टोरिकल डाटा को फिल्टर आउट करें तो आज का जो वॉल्यूम है वो रिसेंट के वॉल्यूम के आज पास का ही है ऐसा नहीं है कि रिसेंट का वॉल्यूम जो है दो से तीन करोर का दिख रहा है और आज का वॉल्यूम दस करोर हो गया ये average volume के आसपास का ही volume दिख रहा है इसके अलाबे bonds के payment को लेकर के company ने एक circular जारी करा कि जो हमारा bonds के payment के date है हम लोग arrangement कर रहे है make payment in accordance with the timeline जैसे common news दिखा है इसके अलाबे news कुछ भी बरी नहीं है delivery देखें तो better दिख रहा है trend देखें तो trend जो है वो थुरा बहुत एक retracement upper side में यानि strong trend दिख रहा है अब इसके chart को देखें चार्ट को देखें क्या chart में क्या दिख रहा है इस समय यहां देखेंगे technically मैं chart एक नया draw करके दिखाऊं यह trend line है जहांसे continuous down move दिख रहा है और earlier resistance हुआ करता था वो इस समय support बना है यहां यह resistance हुआ करता था यह resistance हुआ करता था यह support बना again यह support बना तो इस समय biasness जो है वो negative ही है क्योंकि यह trend lower low lower high का दिख रहा है अब मैं यह कहूंगा कि यह बाला जो level है जो earlier support हुआ करता था यह resistance बनेगा और नीचे यह support है तो 26 to 32 य बिल्कुल कौन सा जोन है यह है no trading zone अगर आप long करना चाहते हैं short term trader के लिए मैं क्या रहा हूँ तो minimum यह जो level है इस level से 32 से उपर आने दीजिए जहां आप 40, 58 और 70 जैसे levels को लेंगे लेकिन important है यह no trading zone है यह consolidated zone है negative भी नहीं है consolidated zone है अगर 26 तोड़ता है फिर 22 और 19 जैसा level दिख सकता है तो short term trader इस zone में बिल्कुल ignore करें अगर आप long term investor है तो बने रहे short term option downs को ignore करें और अगर यह stock opportunity 24, 26 में मिले तो यह opportunity अगें grab करेंगे और last opportunity 2021 के level का भी wait करेंगे वहाँ one time investment भी किया जा सकता है तो short term trader ignore करें long term trader है तभी बने रहें breakout 32 के उपर जब तक नहीं करें बरे trend expect नहीं किया जा सकता है